हरो दोस्तों मैं नाम है सिदाथ सिना और इज़े वीडियो आपकर CIB का ABM, BFM, Case Study और Numerical करण बात कर रहे हैं हो यह रहा है कि आप अगर देखेंगी जो trend आ रहा है question में जानतर आपकर देखेंगी case study और Numerical के सवाल आते हैं यह दो portion ऐसे हो गए है जानतर आपको 30 से 40 marks इसी इपड़ेंगे 30 से 40 marks सिर्फ और सिर्फ case study इपड़ेंगे बागी critical पर आपका 70 marks है तो कहने का मतलब क्या है कि जिसका case study होगा case study क्या है easy है तो यहाँ आपको score अच्छा आ जाता 30 से 40 marks आपके हाथ में रहेंगे कमांड में रहेंगे तो यह बहुत बड़ा portion होता है case study इसको नजल अंदाज नहीं कर सकते है और होता यह सबसे बड़ा problem क्या है case study में problem कि आपको case study मिलेगा ही नहीं हाडली आपको कोई मिलेगा हाडली to find case study आपको मिलेगा ही नौर्मली ठेके कहीं दब ढूंड लीजे बुक ढूंड लीजे कोई किताब ख्रिम लीजे case study आपको मिलेगा ही जल्दी ठेक है और कहीं मिल नहीं किया तो कोई 1 case study करा देगा कोई 2 करा देगा बहुत अच्छा होगा तो कोई 3 case study करा देगा तो क्या आपको लगता है एक 2 या 3 case study बढ़के कि आपका CID निकल जाएगा नहीं निकलेगा case study में भी ranges होती है कई range होता है तो मेरा यह बोलना है कि case study कर हम कर रहे हैं काफी अच्छे amount पे करना चाहिए ताकि हमे case study पे को problem नाए बस उसमें कोई भी दिकत ना है जो भी case study दो कि भाई हम बना देगे उसाम के तो सबसे बहुता problem जो एक case study कर वह है कि हमें को question मिलता ही नहीं case study कर मिलता है बहुत कम मिलता है उसको धंब से समझाया हुआ नहीं रहता है ठीक है, ठीक है, explanation नहीं रहता है उसका यह भी problem है कि explanation अगर आप जाते तो नहीं मिलता है यह सारी कुछ problems है इसमें तो समझना ही है हमें कि case study जो है उसको छोड़ नहीं सकते यही कारण है कि लोग आप सुनिएगा कि CIE में कोई 8 बार फिल कर गया है कोई 10 बार फिल कर गया है कोई 12 बार कोई 16 बार फिल किया हुआ कि CIE में Reason is very simple CIE hardly किसी के मूझ से सुना होगा कि CIE किसी ने first attempt में clear किया है पहला कारण जो यह भी होता है clear नहीं होने का कि हम case study को ध्यान नहीं देते इसको ध्यान नहीं देते हैं कि सीधा से सीधा से बता दो case study बहुत असाल है समझ गए तो पूरे नमबर आ जाएंगे नहीं समझे तो नमबर सीधा 0 आ जाएगा नहीं समझे मतला पढ़े नहीं तो नहीं समझे दूसरा बात क्या होता है हम लोग last moment में पढ़ाई करते है last moment study करते है ठीक है और CIV यह actually last moment में पढ़ाई करने वाली subject है भी नहीं CIV कोई चाहिए कि last moment में पढ़ने और काम हो जाएगा नहीं होगा CIV के आपको पढ़ना तो शुरू से पढ़ना है ठीक है कि हाँ 6 महिदे सा time दे रहे है और उसको पढ़ रहे है यह CIV के रहे हो जाएगा पर आप चाहिएगे कि exam से 5 दिन पहले 10 दिन पहले पढ़ने आप CIV नहीं करते बस very difficult किसी तरी के से case study आप कर सकते हैं कि हाँ 10 दिन में 5 दिन में case study हो जाएगा बर theoretical क्या करेंगे जिए theoretical है इसको तो पढ़ना पढ़ना पढ़ेगा ठीक है तो यह सब चीछे हैं हमने क्या किया है कि आपके लिए case study BFM में 35 करा दिया है 35 case study है बहुत है case study 35 काफी ranges पे हैं ठीक है ABM में हमने case study लवख लवख आपको 30 का आजए ठीक है 30-0 तो यह भी काफी हो जाता है case study तो इतना I think प्रयाप्थ है आपको पाने के लिए selection लेने के लिए it's very good ठीक है अब हमने क्या किया है अब हमने क्या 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 है कि आप आपको JIB CIB की courses प्रवेट की जाती है यह सारी courses online mode पर होता है यहां पर आपको login आडियो और password मिल जाएगा जिसके help से video lecture courses आप देख सकते हैं अगर आप कोई भी सिंगल JIB CIB या फिर बैंक प्रमोशन पेपर खरते हैं जिसका दाम में 2000 रुपे और अगर आप JIB का कॉमबो पे खरते हैं तुने पेपर एक साथ खरते हैं अगर अब CIB का दोनों कंबल सेरी पिपर प्लस विटेल बैंकिंग खरते हैं इसका दाम में चार्ज है 500 रुपे आफर प्रैसे 500 रुपे रहेगा दस मॉक्टेस खरते हैं कोई पिपर का दाम है 199 रुपेज और कॉमबो पेकर मॉक्टेस का 399 रुपेज जा जाना कारेक लिए फोन भी कर सकते हैं फोन नंबर हो गया 49685127 दुसर नंबर है 7827546946 वेबसाट में जाके डार्टली ओनलाइन ओडर प्लैस का सकते हैं वेबसाट होगे www.jibservicstudymedal.com email id होगे www.jibservicstudymedal.com